मुकेश सहनी की मांग लगातार चर्चाओं का विशय बन जाती है पिछले दिनों मुकेश सहनी ने करपूरी के पुन्य तिती पड़े जो कार्जकरम किया 15 फीजदी आरक्षन बढ़ाने की मांग कर दी तो अब कहीं न कहीं इस मांग को लेकर एक तरफ जहां बिरोधी खेमे म में हलचल है तो वही सत्ता दल के अंदर हल चल मुक्हमंतरी निटीश कुमार से भी उन्होंने मांग की है और अब इसको लेकर कांगरेस ने भी म। कांगरेस के नीता आजीत सर्मा है मान्य मंत्री जी 79 प्रति unrest ально के लिए आप जो अभ्यान चलाने मांग कर रहे हैं आप सरकार में हैं फिर कौन या हधिकार आपको देगा क्या बिहार की जनता देगी किर्प्या जनता की आखों में धूल जोकने की कोशिस ना करे यदि सरकार से मांग करनी है तो सबसे पहले सरकार से आप बाहर निकले मुकेश सहनी की समाग को लेकर आजीत सर्मा ने खुला ओफर दिया है तो अब इस खुले ओफर को लेकर मुकेश सहनी कैसे देखते हैं खास कर तब जब मुकेश सहनी को लेकर बिहार की राजनीत में चर्चाओं का बाजार गर्म है वो उत्तर प्रदेश में चुनाओ लड़ रहे हैं ये तमाम बाते आपने देखी हैं अब इन सभी बातों के बीच कहीं ने कहीं कॉंग्रेस ने तो इसारा कर दिया है कि मुकेश सहनी जी अगर आपको दिक्कत है तो आप हमारे साथ आजाईए लेकिन अजीश सर्मा ये बयान देते हैं तो कहीं न कहीं इसके पीछे कई राज़ दपने है मुकेश सहनी पिछले दिनों 15% दियार अरक्षन की मांग कर रहे थे और उन्हें कहा कि 18% दियार अरक्षन मिलता है 15% दियार जाना चाहिए और इस मांग को उन्होंने मुकेश मंतरी नितीश कुमार से की है उन्होंने कहा है कि मुकेश मंतरी नितीश कुमार की हक की बात है उनके जिम्मे की बात है वो इस मांग को पुरा कर सकते हैं अब देखने वाली बात है होगी कि कॉंग्रेस के तरफ से अब ओफर आ रहा है तो मुकेश सहनी का क्या नजरिया होगा और मुकमंतिरे नितीश कुमार उस्मान को कैसे देखते हैं फिलाल के लिए इस ख़बर में इतना है आइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी